नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने channel airforce exam paper में। दोस्तों आज की क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं प्राचीन भारतीय इतिहास के बारे में, ancient History के बारे में। तो ये सीरीज चल रही है 900 प्रश्नों की और जिसका ये पार्ट चार है, जिसमें आपको यहाँ पर कुछ ऐसे प्रश्न मिलेंगे जिसमें मतलब नारा होगा, जैसे कि महात्मा गांधी का नारा क्या था, सुभाष चंद्र बोस का नारा क्या था, ठीक है। तो इस प्रकार से इस वाली वीडियो में आपको क्वेश्चन मिलेंगे, इसलिए ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो फटाफट से आप लोग इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। और अगर आपने इससे पहले के पार्ट एक, पार्ट दो, पार्ट तीन नहीं देखा है तो आप लोग चैनल की प्लेलिस्ट में जाइएगा, वहाँ से अगर पार्ट एक, पार्ट दो, पार्ट तीन को समझिएगा, उसके बाद में आप पार्ट चार को देखिएगा, ठीक है दोस्तों। तो देखिए स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर एक लिखा हुआ है हमारा, छत्रपति शिवाजी को हराने के लिए औरंगजेब ने किसको भेजा था? तो किसे भेजा था? राजा जयसिंह को भेजा, ठीक है। शिवाजी को हराने के लिए औरंगजेब ने राजा जयसिंह को भेजा था। दूसरा नंबर है, शिवाजी को पकड़ने के लिए औरंगजेब द्वारा किस जनरल को भेजा गया था? शाइस्ता खान को, ठीक है, पकड़ने के लिए भेजा गया था, शाइस्ता खान को भेजा गया पकड़ने के लिए। तीसरा है, शिवाजी ने कितनी बार सूरत को लूटा था? दो बार लूटा, ठीक है। शिवाजी ने सूरत को कितनी बार लूटा था? दो बार। चौथा हमारा है, सत्रह सौ ईस्वी में राजा राम की मृत्यु के बाद मराठों ने मुगलों के विरुद्ध युद्ध उसकी वीर पत्नी के नेतृत्व में जारी रखा। तो वीर पत्नी का नाम क्या था? ताराबाई, ठीक है, ताराबाई। अगला देखिए पांच नंबर लिखा हुआ है, शिवाजी का राज्याभिषेक हुआ था सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में, याद रखिएगा सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में। नंबर छः है, शिवाजी के राज्य की राजधानी कहाँ थी? रायगढ़, ठीक है। शिवाजी के राज्य की राजधानी क्या थी? रायगढ़ थी। सातवां है, यूरोपियन शक्ति पहचानिए जिसने शिवाजी ने जिससे शिवाजी ने तोपें और गोला बारूद प्राप्त किए थे। तो उसका नाम क्या था? फ्रांसीसियों से प्राप्त किए थे, पुर्तगालियों से प्राप्त किए थे और अंग्रेजों से प्राप्त किए थे, ठीक है। आठ नंबर हमारा लिखा हुआ है, नाना साहब ने के नाम से कौन प्रसिद्ध था? नाना साहब के नाम से कौन था? बालाजी बाजीराव, ठीक है, बालाजी बाजीराव प्रसिद्ध थे। इसके बाद देखिएगा नंबर नौ लिखा हुआ है आपके सामने, जिस समय सत्रह सौ इकसठ में पानीपत की तीसरी लड़ाई में अहमद शाह अब्दाली ने मराठों को हराया, उस समय दिल्ली का शासक कौन था? शाह आलम द्वितीय था, ठीक है। तो आप याद रखिएगा पानीपत की तीसरी लड़ाई कब लड़ी गई? सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में, ठीक है। दस नंबर देखिए क्या लिखा हुआ है, प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध कौन सी संधि द्वारा समाप्त हुआ था? सालबाई की संधि के द्वारा समाप्त हुआ था, ठीक है। प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध सालबाई की संधि के द्वारा समाप्त हुआ था। ग्यारह नंबर लिखा हुआ है, पेशवा प्रथा ब्रिटिश द्वारा किस पेशवा के काल में समाप्त की गई थी? बाजीराव द्वितीय के काल में समाप्त की गई, ठीक है। पेशवा प्रथा कब समाप्त की गई थी? बाजीराव द्वितीय के शासनकाल में समाप्त की गई थी। बारह नंबर लिखा हुआ है, अंग्रेजों द्वारा कलकत्ता में निर्मित दुर्ग का नाम क्या है? फोर्ट विलियम नाम है, ठीक। दुर्ग का नाम क्या है? Fort William. तेरह नंबर देखिए क्या लिखा हुआ है, अंग्रेजों ने भारत में अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ स्थापित की थी? सूरत में स्थापित की थी पहली फैक्ट्री, ठीक है, अंग्रेजों ने। चौथा नंबर, भारत में डच का सबसे प्रारंभिक उपनिवेश कहाँ था?
मसूलीपट्टनम में था, ठीक है, मसूलीपट्टनम में था। अगला देखिए पंद्रह नंबर लिखा हुआ है कि सोलह सौ इक्यावन में मुगलों द्वारा बंगाल में किस स्थान पर ईस्ट इंडिया कंपनी को व्यवहार करने और फैक्ट्री बनाने की अनुमति दी गई थी? कासिम बाजार, ठीक है, कासिम बाजार। सोलह नंबर देखिए लिखा है, अंग्रेज शासक चार्ल्स द्वितीय को किसकी राजकुमारी से विवाह करने के लिए बम्बई दहेज में दिया गया था? पुर्तगाल, ठीक है, पुर्तगाल राजकुमारी से विवाह करने के लिए बम्बई दहेज में दिया गया था। सत्रह नंबर देखिए, भारत के लिए समुद्री मार्ग की खोज का श्रेय आता है पुर्तगालियों को, ठीक है, पुर्तगालियों को भारत की खोज के लिए आता है श्रेय। अब देखिए इसके बाद में अठारह नंबर लिखा हुआ है हमारा कि पुर्तगाली यात्री वास्को डी गामा का कालीकट आने पर भव्य स्वागत करने वाले भारतीय राजा का नाम बताइए। जमोरिन ने इसका स्वागत किया था, ठीक है। और ये वास्को डी गामा है कहाँ पर आया था? भारत में कालीकट स्थान पर आया था, ठीक है। उन्नीस नंबर देखिए क्या है, केप ऑफ गुड होप के रास्ते भारत तक के समुद्री रास्ते की खोज किसने की थी? वास्को डी गामा ने की थी। किसके आधार पर? केप ऑफ गुड होप के रास्ते, ठीक है। बीस नंबर देखिए, भारत में सबसे पहले आने वाले और सबसे बाद में आने वाले जाने वाले थे, मतलब पहले आने वाले और बाद में जाने वाले कौन थे? पुर्तगाली थे। किस नंबर देखिए लिखा हुआ है कि भारत में पुर्तगाली सत्ता की वास्तविक नींव रखने वाले महानतम पुर्तगाली गवर्नर कौन थे? अल्बुकर्क थे। बाईस नंबर, गुरु गोविंद सिंह द्वारा खालसा पंथ की स्थापना किस वर्ष में की गई थी? सोलह सौ निन्यानवे में की गई थी। तेईस नंबर देखिए लिखा है, खालसा वंश की स्थापना किसने की थी? गुरु गोविंद सिंह ने की थी खालसा वंश की स्थापना। चौबीस नंबर, अकाल तख्त, अकाल तख्त का निर्माण किसने किया था? गुरु हरगोबिंद ने, ठीक है, अकाल तख्त का निर्माण गुरु हरगोबिंद सिंह ने किया था। देखिए अगला पच्चीस नंबर, गुरु नानक का जन्म स्थान कौन सा था? तलवंडी। गुरु नानक का जन्म स्थान लिखा है तलवंडी। और गुरु नानक का उत्तराधिकारी कौन था? गुरु अंगद। गुरु अंगद कौन था? गुरु नानक का उत्तराधिकारी था। सत्ताईस नंबर है, किस सिख गुरु ने स्वयं को सच्चा बादशाह कहा था? किसने कहा था? गुरु अर्जुन देव ने कहा था, स्वयं को सच्चा बादशाह कहा था। अट्ठाईस नंबर देखिए लिखा हुआ है, रणजीत सिंह की राजनीतिक राजधानी लाहौर थी। किस नगर को उसकी धार्मिक राजधानी कहा जाता था? अमृतसर को, ठीक है, अमृतसर को रणजीत सिंह की धार्मिक राजधानी कहा जाता था। अट्ठाईस के बाद देखिए उनतीस नंबर क्या लिखा हुआ है, पढ़िएगा आप लोग। लिखा है कि किस गवर्नर जनरल ने रोपड़ में रणजीत सिंह का बड़े सम्मान के साथ स्वागत किया था? विलियम बेंटिक ने स्वागत किया था, ठीक है। तीस नंबर, अवध के स्वायत्त राज्य का संस्थापक कौन था? सआदत खां। अवध के स्वायत्त राज्य का संस्थापक कौन था? सआदत खां। इसका देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हमारा है, अगला प्रश्न देखिए फिर से एक नंबर स्टार्ट है, भारत का कंपनी से सम्राट को अंतरण लॉर्ड कैनिंग के द्वारा एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को कहाँ घोषित किया गया था? इलाहाबाद में घोषित किया गया, ठीक है, कंपनी से सम्राट को अंतरण। दो नंबर देखिए लिखा है, दूसरे एंग्लो मैसूर युद्ध में गवर्नर जनरल कौन था? वारेन हेस्टिंग था, ठीक है, दूसरे एंग्लो मैसूर युद्ध में। तीसरा है, टीपू सुल्तान कहाँ का शासक था? मैसूर का शासक था टीपू सुल्तान। चौथा है, ब्लैक होल त्रासदी कहाँ घटित थी? कलकत्ता में घटित हुई, ठीक है, ब्लैक होल त्रासदी। पांच नंबर देखिए क्या लिखा हुआ है, सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी के युद्ध में सिराज उद दौला के साथ किसने विश्वासघात किया था? मीर जाफर ने विश्वासघात किया था प्लासी के युद्ध में, ठीक सत्रह सत्तावन में।
देखिए छह नंबर है, प्लासी के युद्ध के समय बंगाल का नवाब कौन था? सिराजुद्दौला था बंगाल का नवाब। सात नंबर है, प्लासी की लड़ाई किसके बीच लड़ी गई थी? सिराजुद्दौला और रॉबर्ट क्लाइव के बीच लड़ी गई थी। आठ नंबर देखिए लिखा हुआ है, पुर्तगाली संस्कृति के अवशेष भारत में कहाँ पाए जाते हैं? गोवा में पाए जाते हैं, ठीक है, गोवा में पाए जाते हैं। इसके बाद देखिएगा नंबर नौ आपके सामने आ गया है, लिखा हुआ है कि स्वामी दयानंद सरस्वती ने प्रथम आर्य समाज अठारह सौ अठारह सौ पचहत्तर में कहाँ स्थापित किया था? बम्बई में स्थापित किया था। दस नंबर है, आर्य समाज के संस्थापक कौन थे? दयानंद सरस्वती, आर्य समाज के संस्थापक। ग्यारह नंबर है, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? स्वामी विवेकानंद ने की थी रामकृष्ण मिशन की स्थापना। बारह नंबर है, अंग्रेजों ने भारत में अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम कब बनाया था? तो बनाया था 1875 में, ठीक है, 1875 में बनाया था। तेरह नंबर है, बुनियादी शिक्षा का विचार पहले किसने प्रस्तुत किया था? महात्मा गांधी ने प्रस्तुत किया था, ठीक है, बुनियादी शिक्षा का विचार। चौदह नंबर है, अलीगढ़ आंदोलन का संस्थापक कौन था? सर सैयद अहमद खां, सर सैयद अहमद खां। पंद्रह नंबर है, अलीगढ़ में मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना किसने की थी? सर सैयद अहमद खान ने की थी। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न ये, और एयरफोर्स से पूछा भी गया था एक बार, ठीक है। सोलह नंबर लिखा हुआ है कि नए भारत का पैगंबर किसे कहा जाता है? तो कहा जाता है राजा राममोहन राय का, ठीक है, नए भारत का पैगंबर राजा राममोहन राय कहा जाता है। सत्रह नंबर है, ब्राह्मण समाज की स्थापना किसने की थी? राजा राममोहन राय ने की थी ब्राह्मण समाज की स्थापना। इसके संस्थापक राजा राममोहन राय थे, मतलब किस समाज के संस्थापक जो है राजा राममोहन राय थे, तो वह ब्राह्म समाज संस्थापक थे। उन्नीस नंबर है, प्रार्थना समाज का संस्थापक कौन था? आत्मा राम पांडुरंग, ठीक है, किसके? प्रार्थना समाज के संस्थापक। बीस नंबर, राजा राममोहन राय ने किसके विरुद्ध एक ऐतिहासिक आंदोलन का आयोजन किया था? सती प्रथा के विरुद्ध। राजा राममोहन राय ने सती प्रथा के विरुद्ध एक आंदोलन स्टार्ट कर लिया था, ठीक है। इसके बाद देखिए इक्कीस नंबर आपके सामने लिखा हुआ है, पढ़िएगा question, royal society of London का फेलो बनने वाला पहला, सबसे पहला भारतीय कौन था? ठीक है, रॉयल सोसाइटी ऑफ लंदन का फेलो बनने वाला था A C Wadia, A C Wadia. बाईस नंबर, उपनिवेशी भारत में कोलकाता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? विलियम जोन्स ने। कौन सी एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की थी? तेईस नंबर देखिए, सूर्योदय का आशय है सबका उत्थान, सूर्योदय का आशय क्या है? सबका उत्थान। चौबीस नंबर देखिएगा आप लोग क्या लिखा हुआ है, सत्य शोधक समाज के संस्थापक महाराष्ट्र में कौन थे? ज्योतिबा फुले, ज्योतिबा फुले थे सत्य शोधक समाज के संस्थापक। पच्चीस नंबर देखिए, औपनिवेशिक भारत में भारतीय विधवाओं के लिए शारदा सदन स्कूल की स्थापना किसने की थी? पंडित रमाबाई ने, ठीक। कौन सा स्कूल है? शारदा सदन, और स्थापना किसने की थी? पंडित रमाबाई ने की थी। अगला सोलह छब्बीस नंबर देखिए क्या लिखा हुआ है कि गांधी जी का प्रिय गीत वैष्णव जन तो किसने रचा था? नरसिंह मेहता ने रचा था, ठीक है। तो अगर मान लीजिए पूछा है कि वैष्णव जन तो, और आगे और लिखा हुआ हो कि उसकी रचना किसने की थी, तो नरसिंह मेहता ने की थी, याद रखिएगा। सत्ताईस नंबर है, वर्षों पहले हमने नियति के साथ एक वादा किया था और अब वह वादा पूरा करने का समय आ गया है। ये शब्द चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को रात की रात को किसने कहे थे? ये कहे थे जवाहरलाल नेहरू ने कहे थे, ठीक है। ये शब्द आप सब याद रखिएगा। अट्ठाईस नंबर देखिए क्या लिखा हुआ है, the Indian war of independence नामक पुस्तक के लेखक कौन थे?
वी डी सावरकर थे, ठीक है। पुस्तक का नाम क्या था? The Indian war of independence. उनतीस नंबर किसने कहा था स्वाद का वास्तविक स्थान जीवा नहीं बल्कि मन है? महात्मा गांधी ने कहा था कि स्वाद का वास्तविक स्थान जीवा नहीं बल्कि मन है। तीस नंबर देखिए, यह विचार किसने विकसित किया? साधन उद्देश्यों का औचित्य बनाते हैं। महात्मा गांधी ने विचार जो है औचित्य किया था, ठीक है, विचार वाला था। देखिए फिर से हमारा पहला नंबर लिखा हुआ है कि किसने कहा था सत्य परम तत्व है और वह ईश्वर है। सत्य परम तत्व है वह ईश्वर है, कहा था महात्मा गांधी ने। दो नंबर लिखा हुआ है किसे भारतीय बिस्मार्क के रूप में जाना जाता है? वल्लभ भाई पटेल को, ठीक है, भारतीय बिस्मार्क के रूप में किसे जाना जाता है? वल्लभ भाई पटेल को जाना जाता है। तीन नंबर है भारत के सम्माननीय बुजुर्ग दादाजी के नाम से कौन विख्यात? दादा भाई नौरोजी, ठीक है, दादाजी के नाम से विख्यात हैं दादा भाई नौरोजी। इसके बाद देखिए चौथा नंबर है भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन सबसे पहले किसने किया था? दादा भाई नौरोजी ने किया था, ठीक है। पाँच नंबर ब्रिटिश संसद का सदस्य बनने वाला पहला भारतीय कौन था? दादा भाई नौरोजी, ब्रिटिश संसद का पहला सदस्य बनने वाला भारतीय। छह number British House of Commons में चुना जाने वाला पहला भारतीय कौन था? दादा भाई नौरोजी, ठीक है। सात नंबर देखिए लिखा हुआ है कि भारत से ब्रिटेन की ओर संपत्ति के अपवहन का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? भारत से ब्रिटेन की ओर संपत्ति के अपवहन, ठीक है, ये किसने किया था? ये भी दादा भाई नौरोजी ने प्रतिपादित किया था। आठ नंबर देखिए ब्रिटिश साम्राज्यवाद के दौरान भारत का आर्थिक अपवाह का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? देखिए भारत का आर्थिक अपवाह का सिद्धांत ये भी दादा भाई नौरोजी ने किया था, ठीक है। नौ नंबर देखिए भारत का दादा मतलब ग्रैंड ओल्ड मैन किसे कहा था? दादा भाई नौरोजी को कहा जाता था। इसके बाद देखिएगा आपके साथ दस नंबर लिखा हुआ है गांधी को माना जाता है, गांधी को क्या माना जाता है? दार्शनिक अराजकतावादी, दार्शनिक अराजकतावादी माना जाता है। और देखिए ग्यारह नंबर लिखा हुआ है कि जब महात्मा गांधी की हत्या हुई तब किसने कहा था कोई विश्वास नहीं करेगा कि ऐसे शरीर और आत्मा वाला कोई आदमी कभी इस धरती पर चला था? अल्बर्ट आइंस्टीन ने कहा था, ठीक है। क्या कहा था? कोई विश्वास नहीं करेगा कि ऐसे शरीर वाला आत्मा वाला कोई आदमी कभी इस धरती पर चला था। बारह नंबर लिखा हुआ है महात्मा गांधी अर्धनग्न फकीर फकीर हैं, यह उक्ति किसने कही थी? ये विंस्टन चर्चिल ने कहा था कि महात्मा गांधी जो है वो अर्धनग्न फकीर हैं। तेरह नंबर है करेंगे या मरेंगे, गांधी जी ने राष्ट्र को यह मंत्र किस जन आंदोलन के अवसर पर दिया था? करेंगे या मरेंगे, ये दिया था भारत छोड़ो आंदोलन पर बताया था, ठीक है। चौथा नंबर है करो या मरो का नारा किसने दिया था? महात्मा गांधी ने दिया था। पंद्रह नंबर इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? भगत सिंह ने दिया था इंकलाब जिंदाबाद का नारा। सत्रह नंबर देखिएगा, सोलह नंबर छूटा है यहाँ पर। सत्रह नंबर राष्ट्रीय संघर्ष के दौरान प्रसिद्ध समाचार पत्र केसरी का संस्थापक संपादक कौन था? केसरी का संपादक लोकमान्य तिलक, लोकमान्य तिलक। अठारह नंबर देखिए लिखा भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद करने वाला पहला यूरोपियन कौन था? चार्ल्स विल्किंस, ठीक है, चार्ल्स विल्किंस था जिसने भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद किया था। देखिए उन्नीस नंबर देखिए क्या लिखा हुआ है, उन्नीस नंबर में आपके सामने लिखा हुआ है कि गांधी जी ने किस धार्मिक ग्रंथ को अपनी माता कहा था? भगवत गीता को कहा था। बीस नंबर सिखों की पवित्र पुस्तक आदि ग्रंथ का संकलन किसने किया था? गुरु अर्जुन देव ने। याद रखिएगा कि आदि ग्रंथ का संकलन किसने किया था? गुरु अर्जुन देव ने किया था।
इक्कीस नंबर प्रसिद्ध क्रांतिकारी गीत सर्वशोषी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, ये किसने कहा? राम प्रसाद बिस्मिल ने, ये इनका नारा था, आप याद रखिएगा इसे। बाईस नंबर स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर दूंगा, ये कहा था लोकमान्य तिलक ने कहा था, ठीक है, स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है। तेईस नंबर भारतीय शांति का जनक किसे माना जाता है, समझाता है? तो भारतीय शांति का जनक शायद बाल गंगाधर तिलक को समझाता है, भारतीय शांति का जनक। चौबीस नंबर है कौन यंग इंडिया और हरिजन का संस्थापक था? यंग इंडिया और हरिजन संस्था कौन था? महात्मा गांधी थे। पच्चीस नंबर उपन्यास नील दर्पण का अंग्रेजी में अनुवाद अनुवाद किसने किया था? नील दर्पण का मधुसूदन दत्त ने किया था, मधुसूदन दत्त ने किया था। छब्बीस नंबर देखिएगा, अमर राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम के रचयिता कौन है? बंकिम चंद्र चटर्जी, बंकिम चंद्र चटर चट्टोपाध्याय लिखा हुआ है, ठीक है। सत्ताईस नंबर देखिए, यहाँ किसने कहा था कि इस समय मध्य रात्रि होते ही जब संसार सो रहा है, भारत जीवन और स्वतंत्रता के लिए जाग उठा है उठा है, तो ये कहा था जवाहरलाल नेहरू ने कहा था, ठीक है, कि इस समय मध्य रात्रि होते ही जब संसार सो रहा है, भारत जीवन और स्वतंत्रता के लिए जाग उठा है। अट्ठाईस नंबर देखिए, फ्रंटियर गांधी पद के साथ कौन संबंधित है? खान अब्दुल गफ्फार खान, खान अब्दुल गफ्फार खान। उनतीस नंबर देखिए क्या लिखा है, सीमांत गांधी किसका उपनाम था? खान अब्दुल गफ्फार खान का था। और तीस नंबर है lady with lady with the lamp के नाम से कौन विख्यात है? देखिए इसका नाम क्या लिखा हुआ है? फ्लोरेंस और नाइटिंगेल, ठीक है, लेडी विद द लैंप. इस प्रकार से हमारे नब्बे प्रतिशत हो गए हैं और ये पार्ट चार था। अगर आपने इससे पहले के पार्ट नहीं देखे हैं तो उसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। अगर ना मिले तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाइएगा, वहाँ से आप जीके की वीडियो निकाल कर देख लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो फटाफट से चैनल से जुड़ जाइएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।